हेलो इस्टुडेंट्स कैसे हैं आप लो आसा गता हूं आप लो ठीक होंगे तो मेरा नामें दीपक एंड वेलकम टू माई चैनल दीपक बायलोजी क्लासेस तो स्टुडेंट्स आज हम पढ़ेंगे इंट्रोडेक्शन टू जेटिक्स एंड डागे टर्म्स करेंगे तो उसका एक बेसिक structure देख लेते हैं कि ये जो terms होते ही ने actually में क्या बोलते हैं ठीक है ताकि जब हम आगे वाले जो chapters पढ़ें जैसी linkage या crossing over या हम कह सकते हैं तो इसी टाइप के जो और टर्म्स जो आएंगे वह आकर होते क्या है तो उनके बारे हमें होते हैं कुछ characters फादर जो पर होते हैं कुछ Mother's कर रहे होते हैं ठीक है मतलब कभी-कभी क्या होता है कि जो new world baby होते हैं अगर आप लुक देखते हैं कि उसकी जो आ Mahi कभी-कभी वो father से Resemption करती है कभी-कभी उसकी नाँख है वो अगर हम देखें तो वो mother से Resemption करती है तो ऐसा क्यूं होता है क्यूं होता है ठीक है लेकिन कुछ केसे ऐसे भी होते हैं कि वहाँ पर क्या हो जाता है की variations आ जाती है एक अगर पैरेंट्स से जो करेक्टर है वो ट्रांस नहीं होता है ठीक कि जैसे है अगर बात करें कि कभी-कभी तो नुबॉर्ण बेबी ओते हैं वो क्या होता अंका उनका सकल है यह फिर से उनका इस घिजिटरी मैच विद अपैरेंट्स आप कि तो यह विवाटा रहे है जो होता है जो लड़का होता है लडकी होती है तो उसमें क्या होता है कि उसको अगर फेनो टिपकली आपने बहुद बाहस अगर देखें तो वो देखने में नहीं फादर क्या उसमें character दिखेंगे आपको नहीं मदर के दिखेंगे ठीक है तो अब हम बात करते है जैंटिक्स तो यही सब है है के टेटरी खारेक्टर कि अब बात आती है कि अगर हम है डीटि क्या होता है ठीक है अगर हम बात करहें है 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 की की तो हेडिती को कैसे मुन डिफाइन करेंगे आप यही केरेक्टर जो पास हो रहे हैं एक जनरेशन डूसरी जनरेशन में में from the parent shoe of spring फिर उस of spring से next of spring ओके तो इसी characters की जब हम study करते हैं तो उसे हम लोग बोलते हैं है डिटी ओके तो दा study of these characters are called हरेडिटी ओके ओके नाओ इफ टॉक एपाउड जैटिक्स जैटिक्स क्या है इति जन्रली कंपोस्ट आफ टू टर्म्स वनी हरेडिटी और अनुदर वन इस वैरियेशन है ओके जैसा मैंने आपको अलड़े एक्स्प्लेइन किया है इडिटी मिन्स जो करेक्टर वो पास हो रहे हैं ठीक है पास होनी की वज़र से क्या हो रहा है कि जो निव बॉर्ण बेबी उसमें क्या होता है कि आप पिनो टिपकली बाहर से देखेंगे अरे इसकी नाग जो इस अब उनी बच्कों में अगर नहीं उनकी नाग पापा से मैच कर रही है तो देखने में लगत् добав मेभी यह इंक Bene यह जो फार्दर से मैच कर रहा है नहीं मैच कर रहा है ठीक है तो होग वेरुएरे सन आ गया ठीक के to jt sky it deals with the mechanism or the phenomena of heredity and variation okay to definition Kelly is the minute ski to it deals with the mechanism of the phenomena of heredity and variation okay to in genetics we deals with two terms heredity and variation okay so we will see now some more important terms which is related to genetics like if we talk about the dominant okay dominant so dominant का बतलब क्या हो गया ठीक है suppose suppose आपने अगर एक ये प्लांट ले लिया ओके एक ये प्लांट ले लिया ठीक है तो इसमें अगर देखेंगे तो इसमें कौन कौन से एलिंस प्रेजेंट हो गया तो अगर आप आप टॉल प्लांट की बात के तो इसमें कैपिटल टी कैपिटल टी हो सकता है और कैपिटल टी स्मॉल टी हो सकता है ठीक है इसमें क्या होगा प्लांट होगा थीक है अगर आप टीनो ट टाइप देखेंगे तो आपको जो टॉल टॉल में यह टॉल यह है यह क्या है यह dominant है ठीक है यह टी अलील क्या है dominant यह जहां पर भी express होगी वहाँ पर जो plant है वो हमेशा tall होगा ओके तो दिल इत इस अलील wherever this is present capital T then the plant should be of tall ओके तो means यह जो T है it is dominant in nature ओके और यह क्या होगा यह express करता रहेगा क्यों यह क्या है dominant है ओके जिसके वैसे क्या होगा यह जो capital T है यह क्या है dominant है और यह अगर किसी भी plant present होगा तो जो plant है वो हमेशा tall होगा ठीक है तो इसे हम लोग बोलेंगे dominant क्योंकि यह express हो रहा है ठीक है अब वहीं बात करें हम small t small t की ठीक है इसमें क्या है जो small t है recessive है क्यों recessive है देखिए अगर small t small t है यह क्या है recessive in nature ओके जहां पर भी small t present होगा वहाँ प्लांट क्या होगा वह हमेशा ड्वार्फ रहेगा ठीक है जहां पर भी small t होगा ऑगर जो पेर है एलिल्स का वह अगर small t small t है तो वहाँ पर जो प्लांट है हमेशा वह ड्वार्फ रहेगा ठीक है आप जैसे मेंडल ने अपने जो मोनो हाइब्रिट कॉस में बताया था उन्होंने कि उन्होंने क्या किया दो पैरेंट को क्रॉस कराया ओके उन्होंने क्या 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 प्योर पैरेंट यानि क्या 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 मिला उन्हें four plants मिले capital T small t then capital T small t then capital T small t then capital T small t तो F1 generation में क्या हुए सारे की सारे plant क्या थे वो tall थे क्या थे tall थे तो उन्होंने सोचा कि अरे यार यह तो पहरी generation में सब plant tall है ठीक है तो उन्होंने सोचा कि चलो अब देखते हैं F2 generation में क्या plants मिलते हैं तो उन्होंने क्या क्या capital T small T लिया ठीक है इसे cross करा रिया self valuable न Kindre Ñ साथ ठीक है तो इन्हें क्या मिला capital T chapter T capital T sack ठीक है तो इसमें क्या हुआ F2 generation में उन्हें क्या मिला F2 generation में उन्हें 4 plant मिले जिन में से तो 3 plant थे वो टॉल थे थिरी प्लांट थे, वो थे, टॉल, वहीं जो एक प्लांट था, वो डौर्फ था, तो इसका मतलब क्या है, जो ये स्मॉल टी है, ये ये एलील क्या है, ये रिसेसिव इन नेचर है, ठीक है, तो ये स्मॉल टी क्या है, इटी रिसेसिव इन नेचर, ओके, इसलिए क्या हो रहा ठीक है यानि small t small t जो genotype है वहार generation में express नहीं हो रहा है जैसे f1 में आपने देखा small t small t small t express नहीं हुआ देखें चारो प्लांट क्या होएं टॉल क्यों यह जो t है जो dominant है क्या है यह dominant allele है इसलिए जो चारो प्लांट थे और फो प्लांट वाज टॉल लेकिन वेन ही अगेन क्रॉस्ट सेलफ पॉलिनेट small t small t then what he found that three of the plant were tall and but the one plant was dwarf तो इससे क्या हमें पर जलता है कि capital यहां पर भी पेजेंट होगा तो वो क्या होगा dominant होगा प्लांट ठीक है जहां small t small t आ गया वहां पर क्या होगा कि वो रिससी हो जाएगा तो यह टर्म था dominant और डिससीव ओके अब हम लोग और टर्म से देख लेते हैं चलिए कुछ और टर्म से देख लेते हैं अब लोग अब़ोगो लोगो लोगो नही होगा यह हो बड़्म जाबदाग टार्म तोलिए कि वोगोगो नही होगा है हुआ है ओके तो अब हम बात करते हैं खोमोजाइगस की की होमोजाइगस का मतलब क्या हुआ हो मुजाइगस ठीक है तो हो मुजाइगस का मतलब क्या होता है कि सपोज suppose अगर आपको ये जीन पेर दे दिया जाए ठीक है तो इस जीन पेर में आप देखेंगे कि दोनों जो एलील है वो क्या है capital T, capital T जो कि दोनों क्या है dominant है ठीक है उसमें क्या है capital T present इसमें capital T present है सही है तो ये क्या होगी homo jack तो ये नाम से लग रहा है homo होगा homo jack अब वहीं इसका देखें तो इसमें क्या है small T small T तो ये भी क्या होगा homo jack होगा correct अब अगर आप से कोई बोल दे कि इसका बताईए capital T small T तो ये क्या homo jack है नहीं तो कि इसमें जो एलील से वो क्या है different है ठीक है इसमें capital T इसमें small T है ठीक है तो ये क्या है ये homo jack नहीं है तो ये क्या होगी ये heterogigus होगा ठीक यहीं पर दूसरा टर्म भी आ जाता है heterogigus heterogigus ठीक है तो heterogigus का मतलब क्या है when they are having two separate different alleles तो ये alleles different होगी ये alleles different होगी ठीक है तो इसे हम लोग क्या बोलेंगे heterogigus ठीक है तो ये क्या difference होगी homo heterogigus में when the gene pair when the alleles is having the is having same okay when there is different alleles then it is a heterogigus when the same alleles are present then it is called homo gygus when different alleles are present then it is called heterogigus बहुत दिस्पल है ठीक है तो ये होगी homo gygus heterogigus आप बात करते हैं parental generation की ठीक है तो हम बात करेंगे parental generation तो parental generation से क्या मतलब है कि सबसे पहले जिन plants के बीच cross कराया गया वही क्या होगी parental generation होगी ठीक है suppose अगर आपने capital R, small r, capital Y, small y इसका cross करा दे capital R, small r, capital Y, small y तो ये क्या हुआ ये parental generation है ठीक है यानि कि parental cross भी से बोल सकते है ये क्या है parental cross और we can say parental generation ओके तो parental generation का मतलब क्या है हम बोल सकते है जैसे कि जो भी starting में जो भी हम लोग cross कराएंगे दो parent के बीच वही क्या हो जाएगा parent generation ओके या parental cross बोल देंगे एक ये हो गया एक ये हो गया ठीक है इससे पहले तो कोई नहीं था इसके थूरू तो कुछ नहीं बनाया अगर हम लोग कोई भी नया plant अगर बना रहे हैं या नया plant देखना चाहा रहे हैं कि next generation में कैसा plant आएगा तो यही क्या हो गया ये आपके parental generation हो गई ठीक है एक ये हो गया एक ये हो गया ठीक है इन दोनों की भी cross कराया तो यही क्या हो गया आपका जो parental generation क्योंकि इसके बाद ही जो है new new office spring आएंगी चाहिए वो F1 generation में आए फिसके बाद F1 generation में जो plants होगे उनके भी फिस्कॉस होगा तब वो F2 generation आएगा ठीक हो नेक्स डिसकस करेंगे तो नेक्स अब हम बात कर लेते हैं फर्स्ट फीलियर जन्रेशन की तो फर्स्ट फीलियर जन्रेशन ठीक है इससे हम F1 भी बोलते हैं तो इसका क्या मतलब है फर्स्ट फीलियर जन्रेशन का मतलब वें देयर क्रॉस टेक्स प्लेश्ट बिट्विन टू पैरेंट्स देन दा ओफ्स्ट्रिंग विच इस प्रोडूस्ट इस कॉल्ड ए F1 जन्रेशन में ओके सो जो अब नहीं ओफ्स्ट्रिंग आएगी ठीक है जो नए यहां प्रोडूस होगी उस घन्रेशन को मलות क्या बोलेंगी F1 जन्रेशन ठीक ही एक टर्म से आपको अच्छे से पता होने चाहिए जैसे अगहें ₹कि है क्या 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 । ऐंटू क्या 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 हें सब्सक्राएं यह हम रोल सकते है, small t, small t, ठीक है, इसके बीद क्रोट हुआ है, तो यह क्या होगी, parental cross हो गया, ठीक है, और आप कहा सकते है, parental generation, ओके, इसमें cross कराया, तो हमें क्या मिलेगा, capital T, small t, तो यह क्या होगी, यह F1 generation आपकी होगी, F1 generation, understood ना, यह क्या होगी, यह आपके parent हो गया, two parents, and then when they cross, then the plants which produced in the generation is called the F1 generation, ओके, अब बात करते हैं हम लोग, F2 generation की, यह हम बात करते हैं, second generation की, तो second generation, जिसे हम लोग, F2 भी बोल सकते हैं, ठीक है, आप second generation में क्या होगा, आप देखिए, आप यही plant जो F1 generation में आया, उसका अगरम, उसका गरम cross करा दे, self-pollinate कर दे, तब हमें जो plant produce होंगे, तब हमें जो plant produce होंगे, उसे हम लोग क्या बोलेंगे, F2 generation, ठीक है, आप plant जो produce होएं, वो किसमें होएं, F2 generation में produce होंगे, ठीक है, क्योंकि यह आपका पैंटल हो गया, पैंटल जो नया off-spring आया, वो F1 generation में आया, अब उसके बाद जो नया off-spring आया, वो क्या हुआ है, F2 generation में आया, ठीक है, तो देखिए, यह first generation होगी, यह second generation होगी, okay, is the first failure generation and this one is second failure generation, understood, okay, like that, if they are, again there will be a cross, then the whatever the offspring which will be produced, then the generation will be called a three generation, okay, so, now we will see some more terms, because these are very important for our next lectures, तो नेक्स्ट विल भी, फीनो टाइप, तो फीनो टाइप का मतलब क्या है, जब भी आप किसी प्लांट को देखते हैं, बाहर से, तो प्लांट आपको देखने में कैसा लगता है चाहे वो लंबा लगे या छोटा लगे ठीक है वो आपको छोटा भी लग सकता है बड़ा भी लग सकता है तो वो क्या हो external appearance of the plant तो this is called phenotype suppose आपको ये दो एक प्लांट एक ये प्लांट दे दिया गया ठीक है एक ये प्लांट दे दिया गया और एक ये प्लांट ठीक है तो आपको ये तीनों प्लांट क्या है आप जब बाहा से देख रहे हैं तो ये प्लांट आपको different different लग रहे है ये आपको सबसे बड़ा लग रहा है यह उससे छोटा लग रहा है यह उससे छोटा लग रहा है ठीक है तो आप जब आपने बाहर से देखा या नि एक्स्टेर्नली आपने देखा तो क्या वह आपको इन तीनों प्लांट में डिफरेंस दिखाई दिया ठीक है तो इससु को क्या बोलते हैं फीनो टाइप ओके अगर आप देखना चाहते हैं कि यह बड़ा क्यों है ठीक है ये प्लांट चोटा की हो है ठीक है इसके लिए यहां में देखेंगो ये फ्लांट तो है यह बड़ा क्यों में या चोटा क्यों है ठीक है तो इसमें जीन जिखेंगे जह में चै報 जिसे वो कौन को सी पज्ट होगी capital T capital T करेक्ट और दूसरा केस क्या वो capital small T तो two types के जीन स्पेर्स इसमें present होगे जिसके वाज़े से जो plant होगा ये ये टॉल होगा क्योंकि इसमें जो T है capital T ये dominant है यह क्या है dominant ठीक है दूसरे प्लांट देखते ह्मालटी सिर्फ एक ही जीडियो टाइप में इसकी सिर्फ जिसकी बढ़र्फ फtaćक है तो अब आप जीनो टाइप देखरा एं तो आप देखना पड़ाएगा कि इस लॉंग प्लांट में जो जीनो टाइब इसका क्या है मतलब कि उसमें जो जीन पेर्स पेजेंट है वो कौन-कौन से हैं ठीक है तो इसी को हम लोग बोलते हैं जीनो टाइब करेक्ट ओके नौ विल सी सम्मोर टम्स कि जब कोई भी एक सिंगल करेक्टर लें ठीक है उसके बीस क्रोस कराएं तब जो प्रॉस अप्टेन होगा वह आपका मोनो हैब्रीट क्रॉस होगा और जो सिंगल क्रेक्टर होगा क्योंकि आपने एक सिंगल क्रेक्टर लिया जैसे अगर आप बुदे आपने क्या किया है यहां लेकर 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 इसके बीस क्रॉस करा दिया तो उसे हम लोग क्या बोलेंगे मोनो हाइब्रीट अब अगर इसके बीच आप क्रॉस कराएंगे तब जो भी जो न्यू आफस्प्रिंग आएगी वो उस क्रॉस को हम लोग क्या बोलेंगे मोनो हाइब्रीट क्रॉस क्रॉस कराने के बाद आपको न्यू प्लांट मिला ठीक है तो उसे हम लोग क्या बोलेंगे मोनो हाइब्रीट क्रॉस ओके इफ टो डाइब्रीट क्रॉस तो डाइब्रीट क्रॉस में क्या होगा आपको एक से है जैसे अगर आप आप वाई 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 इसका क्रॉस कराया ओई लाइ इसका क्रॉस क Communist करेंगे ऐ Rabbit आपको दो टैप अ करेक्टर मिले टाक एक तो सेब्सक्राइब एक विल गया क्यों मिला यह हो गया है ऑदी दोसरा घ्रिंगर ऀद यह क्यक precio यह क्या हो किए आप हो गया एक नगेक्टर अब दूसरा क्या हें कट्रूब तो यह होए यलो इसका क्या होए ग्रीन कॉटे तो हां के टने मिलें सब्सक्राइब आप क्या थे जर्कॉरे थेर य। ले यू POL continue okay so this is about the monohybride dihybrid course and try hybrid hour we can say polyhybrid course also we can say like that only okay now we will see some more terms so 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 बच्ट जाओनों जप खब खूज। बच्ट हाँ बच्ट ज़ एड़ खू़ क्यों प्लस कस अए ज़स्ट जब खू़ so next we will see linkage so I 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 तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें और साथी साथ बेल आइकन को प्रेस करें ताकि मेरे द्वारा बनाए ये वीडियो का जो नोटिफिकेशन है वो आपको time to time मिलता रहे हैं तो अब हम अपने next lecture में देखेंगे bono hybrid cost ठीक है या हम उसे बोल सकते law of segregation तो बिलते हैं हमारे next वीडियो में till then bye bye take care and work hard